हेलो दोस्तों, स्वागत है सबका infobear चैनल में। दोस्तों 15 अक्टूबर का दिन है और लगभग पौने एक बज चुका है। वीडियो इसलिए बना रहा हूं दोस्तों के कुछ निकल के आया था फ्यूचर रिटेल के न्यूज़ में से, तो चाहता था कि आपके साथ उसको शेयर कर दूं और साथ ही साथ में बात करेंगे फ्यूचर रिटेल्स, फ्यूचर एंटरप्राइज और बाकी सब ब्रांड्स के बारे में, और साथ ही साथ में देखेंगे कि इन फ्यूचर में क्या हो सकता है। फ्यूचर रिटेल का भी, फ्यूचर मतलब कंप्लीट फ्यूचर ग्रुप का भी, रिलायंस का भी और amazon का भी, ये कुछ इस तरह से एक दूसरे में फंसे हुए हैं ना कि कोई नहीं चाहता कि तीसरा बंदा जो है वो निकल जाए इसमें से। अब क्या एक्चुअली सिनेरियो है वो पूरा समझेंगे, थोड़ा पीछे भी जाएंगे तो शायद आपको ऐसे लग सकता है कि भाई ये न्यूज़ जो है ये हमें पता थी या फिर हम लोग इसको जानते थे। ठीक है, तो थोड़ा एडजस्ट कर लीजिएगा, दो तीन मिनट थोड़ा हिस्ट्री के बारे में बात करेंगे, फिर जो है फ्यूचर की तरफ चलेंगे और समझेंगे क्या हो सकता है और आपको फिलहाल इस सिचुएशन में क्या करना चाहिए। मेरे खुद के पास डेढ़ हजार शेयर पड़े हुए हैं फ्यूचर एंटरप्राइज के भी, तो मैं भी इंटरेस्टेड था, तो बात करेंगे, अभी देखते हैं क्या सिनेरियो है। लेकिन अगर वीडियो अच्छा लगता है तो चैनल को Subscribe जरूर कीजिएगा और बेल आइकन को क्लिक करना ना भूलिएगा, नोटिफिकेशन के लिए वो बहुत इंपॉर्टेंट होता है। और साथ ही साथ में Telegram चैनल से भी जुड़ सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन में दे करके रखा हुआ है। और आप हमें गूगल पब्लिकेशंस में भी फॉलो कर सकते हैं, उसका भी लिंक हमने डिस्क्रिप्शन में दे करके रखा हुआ है। ठीक है दोस्तों, तो बात करते हैं फ्यूचर रिटेल के बारे में, amazon के बारे में, साथ ही साथ रिलायंस के बारे में भी। देखिए दोस्तों, amazon ने जो लीगल चैलेंज किया था फ्यूचर ग्रुप को, वो लगभग 24,700 करोड़ का है। यानी जो असेट फ्यूचर ग्रुप जो खेल बनाया है बेसिकली फ्यूचर ग्रुप में, जिसमें दिखाया गया है कि वो असेट बेच रहा है, तो वो असेट जो निकल के आ रहा है वो लगभग 24,700 करोड़ का आ रहा है। अभी कंपनी बेच रहा है लेकिन असेट क्यों दिखा रहा है, ये जानने के लिए आपको देखना पड़ेगा हमारा पिछला वाला वीडियो जो मैंने बनाया था फ्यूचर ग्रुप पे, तो उसका लिंक मैंने कार्ड पे भी देकर के रखा हुआ है, चाहिए तो मैं डिस्क्रिप्शन में उसको डाल दूंगा, तो वो भी देख लीजिएगा ताकि आपको समझ में आ जाए ये पूरा माजरा क्या है एक्चुअली, किस तरह से फ्यूचर ग्रुप amazon को साइड में जो है वो रखने की कोशिश कर रहा था, तो वो आपको समझ में आ जाएगा। ठीक है, तो असेट बनता है लगभग 24,700 करोड़ का जो रिलायंस को बेची जा रही है। और इसके ये जो केस किया हुआ है amazon ने इस पर्टिकुलर 24,700 का फ्रॉड जो हो रहा है उसके साथ में, उसने जो है ए जेड बी पार्टनर्स करके कंपनी है, उसको हायर किया हुआ है अपना केस हैंडल करने के लिए, जो सिंगापुर इंटरनेशनल एडमिनिस्ट्रेशन सेंटर में चल रहा है, जो कि एस I ए सी है। और यहाँ पर अभी बात हो रही है, साथ ही साथ में amazon ने इंडियन कोर्ट में भी जो है वो केस रजिस्टर कर दिया है फ्यूचर ग्रुप के अगेंस्ट में। तो अभी देखते हैं यहाँ पर दोनों कोर्ट से क्या बात हो रही है, पॉसिबिलिटी काफी कुछ हो रही है, तो उसके बारे में बात करते हैं पहले। देखिए, एक तो बहुत बड़ी चीज amazon के साइड से ये है कि कोई छोटा मोटा पार्ट या कंपटीटर के अगेंस्ट में ये केस नहीं है। फ्यूचर ग्रुप को खरीदने वाला रिलायंस है, जो कि बहुत बड़ा कंपटीटर है। बड़ा मैं नहीं कहूंगा, मैं कहूंगा ओनली वन। ये सिर्फ रिलायंस ही है जो amazon को इंडिया में कंपीट कर सकता है। बाकी सबको तो amazon ने वैसे भी हटा दिया है, बचे गोचे को रिलायंस हटा रहा है। तो मार्केट में रहेंगे सिर्फ यही दोनों लोग और यही एक दो है जो एक दूसरे को कंपीट कर सकते हैं। इसलिए amazon ने इस चीज को बहुत ही ज्यादा सीरियसली लेकर के रखा हुआ है और फ्यूचर ग्रुप को प्रिवेंट कर रहा है कि आप जो है ये एग्रीमेंट जो है वो रिलायंस के साथ बिल्कुल भी नहीं कर सकते, क्योंकि इन दोनों के बाद अगर कोई रिटेल का किंग है तो वो फ्यूचर ग्रुप है दोस्तों। हमेशा याद रखिएगा, ये बीच बचाव का रास्ता ढूंढ रहा है कहीं ना कहीं से फ्यूचर ग्रुप। बस amazon जो है उसे पूरी तरह से जो है वो ब्लॉक करने में लगा हुआ है। सिंगापुर इंटरनेशनल आर्बिट्रेशन अगर सेंटर की बात करें, इस सेंटर पैनल की, तो अगर ये एक सॉल्यूशन निकालने की कोशिश भी करता है कि भाई amazon को इस डील से जितना भी नुकसान होगा वो पूरा का पूरा फ्यूचर ग्रुप को भर के देना पड़ेगा, ये एक ऑप्शन हो सकता है। लेकिन यहाँ पे अगर ये करता भी है इस पे, तो रिलायंस से जो 24,700 करोड़ आने वाला है फ्यूचर ग्रुप को, वो डिले हो जाएगा, क्योंकि रिलायंस बिल्कुल भी नहीं चाहेगा कि ऐसे फंसे हुए चीज में रिलायंस और पैसा डाले और अपने कंपटीटर को जो है वो स्ट्रॉन्ग कर दे, क्योंकि रिलायंस का पैसा ही फ्यूचर ग्रुप amazon को देने वाला है, तो amazon इससे और भी स्ट्रांग हो जाएगा। अभी फिलहाल फंसा हुआ है तो रिलायंस चाहेगा कि बिल्कुल फंसा का फंसा ही रहे और अपना पेमेंट जो है रिलायंस फ्यूचर ग्रुप के लिए ये डिले कर सकता है। तो वैसे भी यहाँ पे amazon को कोई फायदा होने नहीं वाला इस सोल्यूशन के साथ में, और इनडायरेक्टली ना ही फ्यूचर ग्रुप को। अगर लीगल चैलेंज की बात करेंगे तो देखिए यहाँ पे amazon जो है ये ऑनलाइन का किंग है और रिलायंस जो है ये ऑफलाइन का किंग है। तो अभी ये दोनों जो शेयर है वो एक दूसरे के एरिया में जाने की कोशिश कर रहे हैं, जहां के रिलायंस जियो मार्ट लेकर के आया है और पूरी की तरह ऑनलाइन में अपना दबदबा बनाना चाहता है, उसी तरह से amazon जो है, जो ऑनलाइन का किंग है, ये कहीं ना कहीं ऑफलाइन आके जो है वो रिलायंस को टक्कर देने की कोशिश में लगा हुआ है। तो एक दूसरे की बहुत बड़ी यहाँ पर मारामारी हो रही है, इसे आप वर्ल्ड वॉर थ्री भी बोल सकते हो, जो आने वाले टाइम में इन दोनों के बीच में देखने को मिल सकता है। अभी पिछले एक महीने की बात करेंगे तो रिलायंस रिटेल वेंचर जो है, जो रिलायंस का रिटेल आर्म है, उसने लगभग 37,700 करोड़ जमा किया है मार्केट से। उनके जो सात फैमिली इन्वेस्टर जो है, फैमिली इन्वेस्टर इसलिए बोल रहा हूं दोस्तों मैं क्योंकि इन्होंने ऑलरेडी रिलायंस के कंपनी में इन्वेस्टमेंट करके रखी हुई है। ये वही लोग हैं, सिल्वर लेक, केकेआर, जनरल एटलांटिक, ये मुबादला, जिसमें से दो नए हैं वो है जीआईसी और टीपीजी। अबू धाबी ने भी ऑलरेडी यहाँ पे इन्वेस्टमेंट करके रखा हुआ है रिलायंस में, तो ये भी नया नहीं है इनके लिए। अब रिलायंस इंडस्ट्री का एम देखिए क्या है, वो तो ऑलरेडी ऑन रिटेल तो चल ही रहा है, ऑनलाइन का स्पेस जो है वो जैसे मैंने कहा कि डोमिनेट किया हुआ है amazon ने और फ्लिपकार्ट ने, तो कहीं ना कहीं अपना प्रेजेंस जो है ये बढ़ाना चाहता है रिलायंस ऑनलाइन में, और वैसे ही amazon बढ़ाना चाहता है अपना स्ट्रॉन्ग प्रेजेंस ऑफलाइन में। और इसी के चलते अगर आपको याद होगा तो amazon ने लगभग 2018 में आदित्य बिरला ग्रुप का मोर करके सुपरमार्ट चेन आता था, उसको ऑलरेडी बाय कर लिया था एक प्राइवेट इक्विटी फंड के साथ में। तो ऑलरेडी उन्होंने अपना दबदबा कहीं ना कहीं पुराने टाइम से स्टार्ट करना शुरू कर दिया, ऑलरेडी वहां पे पैसा डाला हुआ है। इंडिया में ऑलरेडी amazon इंडिया बहुत अच्छा बिजनेस कर रहा है, और अभी एक बिलियन डॉलर बेजोस ने वैसे भी डाला हुआ है स्मॉल बिजनेसेस को ऑनलाइन लाने के लिए। तो इतना पैसा डालने के बाद मुझे नहीं लगता कि amazon इस केस से पीछे हटेगा और अपने कंपटीटर को जो है वो स्ट्रांग होने का मौका देगा। amazon का इनडायरेक्टली अगर आप देखोगे तो पांच परसेंट स्टेक फ्यूचर रिटेल में है, उन्होंने 49% फ्यूचर कूपन्स में बाय करके रखा हुआ था, फ्यूचर कूपन्स का फ्यूचर रिटेल में जो है वो स्टेक है। तो इनडायरेक्टली amazon पांच परसेंट होल्ड करता है। अगर amazon और पांच परसेंट होल्ड कर लेता था तो amazon कहीं ना कहीं एक प्रमोटर बन जाता था सेबी के रूल के अनुसार फ्यूचर रिटेल का। तो यहाँ पे कोई बात बिल्कुल भी नहीं बनती है कि वो रिलायंस को जो है यहाँ पे आने का मौका दे सकता था। एज पर दी कॉन्ट्रैक्ट जो amazon बता रहा है उसके हिसाब से amazon का जो पांच परसेंट का स्टेक है वो आने वाले, जब से ये डील हुआ था उनका फ्यूचर कूपन्स का, उसके तीन साल से लेकर दस साल के बीच में amazon जो है वो फ्यूचर ग्रुप का जो प्रमोटर शेयर होल्डिंग है उसको बाय कर सकता था, ऐसा राइट, ऐसा क्लॉज उस एग्रीमेंट में रखा हुआ है। तो इस क्लॉज को लेकर के साथ ही साथ में फाइव पॉइंट जो फाइव परसेंट इन्वेस्टमेंट है उसको लेकर के amazon का पक्ष अगर आप देखोगे तो बहुत ही ज्यादा स्ट्रांग दिखाई दे रहा है। फ्यूचर ग्रुप पूरी तरह से इसमें फंस सकता है क्योंकि amazon जो है वो उसे रिलायंस की तरफ जाने नहीं देगा और रिलायंस जो है जब तक फ्यूचर ग्रुप amazon की तरफ से आता नहीं है कोई भी इन्वेस्टमेंट करने के जल्दी फ्यूचर ग्रुप में बिल्कुल भी नहीं दिखाएगा। तो ऐसे सिचुएशन में फंसा हुआ है फ्यूचर ग्रुप और यही सबसे बड़ा कारण बना हुआ है फ्यूचर ग्रुप के सारे के सारे शेयर्स गिरते हुए हमें दिखाई दे रहे हैं। और जब तक ये इशू सॉल्व नहीं हो जाता ये शेयर्स जो है वो गिरते रहेंगे। और जिस दिन ये न्यूज़ क्लैरिफाई हो जाएगी, amazon से कोई डिसीजन आ जाएगा या कोर्ट से कोई डिसीजन आ जाएगा जो कि फ्यूचर ग्रुप को कहीं ना कहीं रिलायंस की तरफ जाने के लिए परमिशन दे सकता है, तभी उस दिन आपको हमें बहुत बढ़िया अपर सर्किट और कंटिन्यूअस अपर सर्किट देखने को मिल सकता है सारे के सारे शेयर्स में। तो दोस्तों ये था मेरा point of view future group, Amazon और रिलायंस के बारे में। अगर वीडियो अच्छा लगा है तो चैनल को Subscribe जरूर कीजिएगा, नोट बेल नोटिफिकेशन बेल को जरूर क्लिक कीजिएगा और साथ ही साथ में हमारे Telegram चैनल से जुड़ने के लिए लिंक डिस्क्रिप्शन में आपको देकर के रखा ही हुआ है। तो मिलते हैं दोस्तों अगले वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू वेरी मच।